हेनरिक क्लासेन नहीं तो कौन? जी हाँ दोस्तों, हेनरिक क्लासेन नहीं तो कौन वो प्लेयर है जो आपके लिए आज के मुकाबले में ग्रैंड लीग बनकर आकर देगा। साथ में दोस्तों स्मॉल लीग में आपके लिए बेस्ट चॉइस कौन सी रहने वाली है, सभी के बारे में डिटेल से जानेंगे। लेकिन यदि आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। हम बात कर रहे हैं जो South Africa T twenty league का फाइनल मुकाबला होने वाला है इसके बारे में। दोस्तों जो भाई भी नए हैं और अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया हो वो ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, इसे ज्वाइन करने के क्या फायदे होंगे, सबसे पहले तो आपके लिए फ्री गिव अवे मिलने वाला है और जो आफ्टर टॉस फाइनल टीम मिलने वाली है ना वो भी हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलने वाली है। और साथ में दोस्तों बेस्ट कॉम्बिनेशन, जी हाँ दोस्तों best combination small league plus grand league का, वो भी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही मिलने वाला है। तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना मत भूलिएगा, लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए बात करेंगे दोस्तों, सबसे पहले हम यहाँ पर वेन्यू के बारे में। न्यूजीलैंड केपटाउन में मुकाबला खेला जाएगा जो कि आमतौर पर एक अच्छा स्कोरिंग विकेट माना जाता है। आप यहाँ पर देखोगे टोटल 51 मुकाबले खेले गए, पहले बल्लेबाजी करती 26 और सेकंड बल्लेबाजी करते हुए 24 मुकाबले यहाँ पर विन किए। यदि बात की जाए दोस्तों एवरेज के बारे में तो एवरेज स्कोर आप देखोगे 155 यहाँ पर आता है। पेस बॉलर यहाँ पर थोड़ा सा डोमिनेट करते हुए नजर आ जाएंगे बजाय स्पिनर की। यदि वेन्यू पर स्कोरिंग पैटर्न के बारे में चर्चा करेंगे तो आप देखोगे 150 और 150 से नीचे 22 बार स्कोर देखने को मिला है, 150 टू 169 16 बार, 170 टू 189 11 बार और 190 एबव आपके लिए मात्र दो बार स्कोर देखने को मिला है। तो वेन्यू पर स्कोरिंग पैटर्न कुछ ए रहने वाला है। लेकिन दोस्तों जहां तक मेरा अनुमान है इस मुकाबले में यहां पर 170 टू 189 तक स्कोर देखने को मिल जाएगा और एक जबरदस्त मुकाबला हो सकता है। तो चलिए बात करेंगे वेन्यू पर खेले गए रिसेंट मुकाबलों के बारे में। रिसेंट मुकाबले में कैसा क्या परफॉर्मेंस रहा था दोस्तों बॉलरों का और स्कोर कैसा क्या रहा था। सनराइजर्स ईस्टर्न कैप ने दोस्तों आप देखोगे एक सौ सत्तावन बनाए थे आठ विकेट के नुकसान पर, तो डीएसजी को मात्र 106 पर रोक दिया था। 12 विकेट पेस बॉलर तो स्पिनर को मात्र चार विकेट मिले थे। यहां पर एमआईसीटी एक सौ तिरसठ बनाए थे और एक सौ सड़सठ बनाकर दोस्तों पारल रॉक्स ने फायर रॉक्स ने चेस कर लिया था। नौ और छह का रेशियो रहा था यहां पर। अगला मुकाबला यदि आप देखोगे डीएसजी डरबन सुपर जायंट्स ने एक सौ सत्तावन बनाए थे तो एमआईसीटी को मात्र एक सौ नौ पर रोक दिया था। यहां पर पेस बॉलर और स्पिनर का आपके लिए बराबर का मुकाबला देखने को मिला था। अगला मुकाबला है यहां पर सनराइजर्स ईस्टर्न कैप ने दो सौ दो बनाए थे और एमआईसीटी एक सौ अंठानवे बना पाई थी। छह विकेट पेस बॉलर तो एक विकेट मात्र स्पिनर निकाला था। तो आप समझ गए होंगे कि स्पिनर का ज्यादा भविष्य नहीं है, जबकि पेस बॉलर यहां पर डोमिनेट करने वाला है। इन बातों को आप थोड़ा सा ध्यान में रखकर चल सकते हो। तो चलिए बात करेंगे दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पर माई फेवरेट के बारे में। जिस भाई ने भी डाउनलोड नहीं किया वो डाउनलोड कर सकता है, लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। डाउनलोड कर कर आपके लिए राज वन टू थ्री कोड डालना है। जैसे ही आप कोड डालोगे हमारी तरफ से आपके लिए एक्स्ट्रा बेनिफिट दिए जाएंगे। क्या दिया जाएगा आपके लिए? Extra giveaways, discount, entry fee और भी बहुत सारे आपके लिए बेनिफिट दिए जाएंगे। तो आप जरूर एक बार ट्राई कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब इस पर खेलने के लिए मैं क्यों रिकमेंड करता हूं आप देखोगे लोएस्ट एंट्री फीस है, <clears throat> लोएस्ट एंट्री फीस है, एक से दो मिनट में आपके लिए बैंक विड्रॉ मिलेगा। उसके बाद लो कंपटीशन है। जी हाँ दोस्तों, यदि आप एक हाई इन्वेस्टर हो ना तो इससे बेस्ट एप्लीकेशन मेरे हिसाब से तो नहीं होने वाली है, तो आप एक बार जरूर से ट्राई कर कर देख सकते हो। लिंक आपको इसकी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और जीएसटी की आपको टेंशन नहीं लेना है, आपकी तरफ से जीएसटी आपका भाई देने वाला है, हम देने वाले हैं, तो आप जीएसटी की टेंशन मत लीजिएगा और जीएसटी हम आपकी तरफ से पे करने वाले हैं। तो चलिए बात करेंगे सबसे पहले यहाँ पर ईस्टर्न केपटाउन के बारे में। यहाँ पर आप देखोगे जॉर्डन हेरमन एक ठीक ठाक बल्लेबाज या प्लेयर आप इन्हें मान सकते हो। यदि रिसेंट इनके मुकाबले देखोगे ना तो 21 21 36 स्टार्ट में लिए हैं तीन छह इनिंग्स में लास्ट की में, लेकिन उस स्टार्ट को बड़े स्कोर में कन्वर्ट नहीं कर पाए। प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं क्योंकि एक इनका शतक भी आया है इस आ, <clears throat> इस टूर्नामेंट में, लेकिन एक ग्रैंड लीग में इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकते हैं। स्मॉल लीग में आप इन्हें अवॉइड कर कर चल सकते हो। हेड टू हेड पांच मुकाबले हैं, 28 का एवरेज है। वेन्यू पर दो मुकाबले हैं, 127 रन, मतलब शतक भी इसी वेन्यू पर इनका <coughs> सॉरी शतक भी इनका इसी वेन्यू पर आया था। उसके बाद आप देखोगे <coughs> डेविड मिलान, डेविड मिलान का आप देखोगे तिरसठ रन, 19, 40, 2 और 18। आ, इतने अच्छे फॉर्म में नहीं दिख रहा है। डेविड मिलान बसरते बहुत अच्छे प्लेयर हैं और आपको थोड़ा रुक कर खेलने वाले प्लेयर हैं, आप इन्हें ट्राई कर सकते हो, लेकिन एक थोड़ी सी रिस्क भी रहेगी क्योंकि जो इनका फॉर्म दिखना चाहिए ना वो फॉर्म नहीं दिख रहा, इसलिए थोड़ी सी रिस्क रहेगी। बाद बाकी प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। हेड टू हेड बत्तीस का एवरेज है और वेन्यू पर तेईस का एवरेज है, ठीक ठाक परफॉर्मेंस है। टॉम एबल, ए, ए बंदा आपके लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। टॉम एबल को आप डेफिनेटली अपनी टीम में ट्राई कर लीजिएगा, ए बंदा आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। आप देखोगे छियालीस run, साठ run, इकतीस रन, छब्बीस रन, ऑलमोस्ट सभी मुकाबलों में स्कोर किया है। यदि रिसेंट मुकाबला निकाल दिया जाए तो ये बंदा इंपॉर्टेंट है, डेफिनेटली आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। हेड टू हेड आप देखोगे बाईस का एवरेज और वेन्यू पर इतना कुछ खास नहीं है, लेकिन फिर भी मैं इन्हें इंपॉर्टेंट प्लेयर के आ, दोस्तों रोल में रखूंगा। यहां पर आप देखोगे एडन मार्कराम तीस रन, सैंतीस रन, चौवन रन एक मुकाबले यहां पर बल्लेबाजी नहीं आई थी, अब इन्होंने अपने फॉर्म में वापसी की है। हालांकि गेंदबाजी नहीं कर रहे हैं, लेकिन आपके लिए ठीक ठाक ऑप्शन ए हो सकता है कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए। मार्करम का आप देखोगे तो हेड टू हेड पांच मुकाबले हैं, छत्तीस का एवरेज है, वेन्यू पर सत्रह का इनका एवरेज है। वेन्यू पर इतना खास नहीं है, लेकिन हेड टू हेड और दोस्तों रिसेंट फॉर्म इनका ठीक ठाक चल रहा है। ट्रिस्टन स्टब्स ये आपको ग्रैंड लीग की चॉइस है। जी हाँ दोस्तों, ये आपको ग्रैंड लीग की चॉइस है। प्लेयर ए भी अच्छा है ट्रिस्टन स्टब्स, <clears throat> आप इन्हें अपनी टीम में जरूर ट्राई कर लेना। उसके बाद आप देखोगे पैट्रिक क्रूगर ग्यारह रन जीरो विकेट, फिर आप देखोगे यहाँ पर आ, दो रन जीरो विकेट, फिर आप देखोगे यहाँ पर बल्लेबाजी नहीं आई, यहाँ पर एक विकेट एक विकेट, ए भी ग्रैंड लीग की चॉइस है। लैम्ड ऑप्शन ए भी आपके लिए ग्रैंड लीग की चॉइस है। माइक्रो एसन बिल्कुल इंपोर्टेंट प्लेयर है, एक मुकाबले में इन्हें प्रमोट भी किया गया था, ऊपर बल्लेबाजी के लिए भेजा गया था, जिसमें इन्होंने दोस्तों ऑलराउंडर सड़सठ रन की इनिंग्स भी खेली थी। उसके अलावा दोस्तों दो विकेट भी इन्होंने निकाले थे, तो बिल्कुल डेफिनेटली आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। माइक्रो एसन का देखोगे आप यहाँ पर तो चार रन, चार विकेट, फिर दो विकेट, फिर दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, तीन विकेट। तो ये आपके लिए कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी के लिए भी अच्छा ऑप्शन है। हेड टू हेड आप देखोगे इकतीस रन दो विकेट हैं, वेन्यू पर छियासठ रन एक विकेट है और छियासठ का एवरेज है, तो बिल्कुल डेफिनेटली आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। हार्मर ए भी आपके लिए ग्रैंड लीग की चॉइस है, लेकिन दोस्तों वार्टमैन ए आपको स्मॉल लीग की चॉइस हो जाएगी और बहुत अच्छा ऑप्शन आपके लिए हो जाएगा। यहाँ पर आप देखोगे चार विकेट, दो विकेट, दो विकेट, फिर चार विकेट और फिर एक विकेट, तो इंपॉर्टेंट चॉइस आपके लिए आ, ये हो जाएंगे। तो बिल्कुल डेफिनेटली आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। हेड टू हेड तीन मुकाबलों में पांच विकेट हैं, वेन्यू पर तीन मुकाबलों में नौ विकेट हैं, तो आपके लिए वार्टमैन बिल्कुल आपको बहुत अच्छे ऑप्शन हो जाएंगे, आप डेफिनेटली इन्हें ट्राई कर कर चल सकते हो। उसके बाद आप देखोगे डैनियल बोरल, डैनियल बोरल का आप क्या है कि लास्ट मुकाबले में विकेट नहीं मिले, इससे पहले एक विकेट, एक विकेट, फिर तीन विकेट, फिर एक विकेट। हेड टू हेड तीन मुकाबलों में तीन विकेट हैं, वेन्यू पर दो मुकाबलों में एक विकेट है, तो आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई जरूर कर सकते हो। अब इनकी टीम की ओर से यदि इंपॉर्टेंट प्लेयर के बारे में चर्चा करें तो आप यहां पर देखोगे सबसे पहले तो टॉम एबल, एडन मार्कराम, फिर मैक्रो एंसन है, बार्टमैन है और डैनियल बोरल को आप रख सकते हो। अब दोस्तों डेविड मिलान और हरमन में से आप रख सकते हो, मेरा वोट ज्यादा दोस्तों डेविड मिलान को है और ट्रिस्टन स्टब्स आपके लिए एक रिस्की चॉइस जरूर हो सकते हैं, आपके लिए ग्रैंड लीग में बहुत अच्छी चॉइस है, ग्रैंड लीग में आप इन्हें ट्राई जरूर कर लेना। तो चलिए बात करेंगे दोस्तों अब हम यहाँ पर डरबन सुपर जायंट्स के बारे में। क्विंटन डी कॉक बड़े मैच का प्लेयर है और आपके लिए बड़े इनिंग्स खेलते हुए नजर आ सकते हैं। हालांकि रिसेंटली इनका इतना अच्छा फॉर्म नहीं है, आप देखोगे तेईस रन, बीस रन, सोलह रन, फिर तिरासी रन, रिसेंट इतना अच्छा फॉर्म नहीं है यदि एक मुकाबला निकाल दिया जाए। लेकिन दोस्तों मैंने बताया बड़े मैच का प्लेयर है। हेड टू हेड आप देखोगे बारह के एवरेज है और वेन्यू पर चौबीस का एवरेज है। इतने अच्छे स्टेट्स भले ही ना दिख रहे हो लेकिन प्लेयर बहुत बड़ा मुझे इनमें दिखता है। उसके बाद आप देखोगे मैथ्यू ब्रेटकी जी का बारह रन, तीन रन, नौ रन, लास्ट के तीन के फेलुअर आए हैं। इससे पहले आप देखोगे तिहत्तर, अठहत्तर, बारह, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए ये भी हो जाएंगे और दोनों के दोनों आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में नजर आ जाएंगे। हेड टू हेड आप देखोगे इक्कीस का एवरेज है, वेन्यू पर अड़तीस का एवरेज है। उसके बाद यदि आप देखोगे भानुका राजपक्षे लास्ट मुकाबला खेले, थर्टी फाइव रन की इनिंग्स खेली, इससे पहले ये नहीं खेले थे, ए, दूसरे टूर्नामेंट के रन हैं इनके। तो भानुका राजपक्षा को आप अपनी टीम में डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो और ग्रैंड लीग में बहुत अच्छी चॉइस हो जाएंगे, आप ग्रैंड लीग में इन्हें ट्राई कर कर चल सकते हो। इनका देखोगे हेड टू हेड और वेन्यू पर नहीं है, हेनरिक क्लासेन थोड़ा नीचे बल्लेबाजी करने के लिए आएंगे, ड्वेन प्रिटोरियस की जगह आपके लिए संभवतः बल्लेबाजी करते हुए नजर आ सकते हैं। लास्ट मुकाबले में वन साइडेड सिंगल हैंडेडली दोस्तों इन्होंने मैच जिताया था और ग्रैंड लीग में डेफिनेटली आप यहाँ पर इन्हें कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दे सकते हो। ग्रैंड लीग में आपके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन ये हो जाएंगे हेनरिक क्लासेन, तो ग्रैंड लीग में आप इन्हें ट्राई करना मत भूलिएगा, बहुत अच्छा ऑप्शन है।
और स्मॉल लीग में यदि आप इन्हें <coughs> सॉरी स्मॉल लीग में यदि आप इन्हें ट्राई कर रहे हो ना तो आप मानिएगा, मतलब टीम में तो ट्राई करना ही करना है, स्मॉल लीग में यदि कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी ट्राई कर रहे हो ना तब इस बात का ध्यान रखिएगा कि आप एक बिल्कुल प्योर रिस्क ले रहे हो, क्योंकि इनकी ज़्यादा बल्लेबाजी आती नहीं है, लेकिन जितनी भी गेंद वह खेलते हैं उसके डबल रन ये बनाते हैं, हमेशा यही करते आ रहे हैं पूरे टूर्नामेंट में। आप देखोगे चौहत्तर, तेईस, चालीस, तीस, पचास, फिर तीस, हेड टू हेड चार मुकाबले हैं, बाईस का एवरेज है, वेन्यू पर उन्नीस का इनका एवरेज है, और तो ठीक ठाक परफॉर्मेंस आप इन्हें बोल सकते हो। जॉन जॉन स्मट्स गेंदबाजी ये नहीं कर रहे, आप देखोगे यहाँ पर ग्यारह रन, फिर जीरो रन, फिर पचपन, फिर आ, दोस्तों इक्कीस, एक पंद्रह और बावन। गेंदबाजी करेंगे तो एक आधा ओवर ही करने वाले हैं, ज्यादा गेंदबाजी नहीं करेंगे, एक आधा ओवर करेंगे और वो भी संभवतः स्टार्टिंग में ही करते हुए नजर आ जाएंगे। प्लेयर आपके लिए ये भी अच्छे हैं, यदि आप ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हो। हेड टू हेड तीन मुकाबले हैं, चौरासी रन दो विकेट हैं, वेन्यू पर पांच मुकाबले पैंतालीस रन दो विकेट और नौ का एवरेज है, वेन्यू पर कितना कुछ खास नहीं है। ड्वेन प्रिटोरियस इंपोर्टेंट ऑप्शन हो सकते हैं, डेथ ओवर स्पेशलिस्ट हो सकते हैं। और दोस्तों यदि मैक्रो एंसन की जगह इन्हें भी थोड़ा टॉप ऑर्डर में बल्लेबाजी का मौका मिलेगा ना, तब आपके लिए स्कोर कर कर भी ये दे सकते हैं। तो बिल्कुल ड्वेन प्रिटोरियस को आप अपनी टीम में रख सकते हो। हेड टू हेड सॉरी यहाँ पर देखोगे दो विकेट, एक विकेट, फिर एक विकेट, फिर तेईस रन गेंदबाजी नहीं की, एक विकेट और एक wicket. Head to head तैंतीस रन चार विकेट हैं, वेन्यू पर छत्तीस रन दो विकेट हैं, तेरह और ग्यारह का इनका एवरेज है। बिहान मुल्डर पचास रन एक विकेट, इन्हें प्रमोट भी किया जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, क्या हेनरिक क्लासन यहाँ पर नीचे आएंगे और ड्वेन प्रिटोरियस नीचे आएंगे तो बिहान मुल्डर ऊपर बल्लेबाजी के लिए भी जा सकते हैं। पचास रन एक विकेट, फिर अड़तीस रन जीरो विकेट, उनसठ रन और एक रन। हेड टू हेड तीन मुकाबलों में एक सौ उन्नीस रन है, वेन्यू पर चार मुकाबलों में एक सौ आठ रन है और छत्तीस का इनका एवरेज है। केशव महाराज, यदि दोस्तों कोई स्पिनर विकेट निकाल कर देगा ना तो वो सिर्फ केशव महाराज, और तो कोई मेरे हिसाब से नहीं देने वाला विकेट निकालकर, लेकिन केशव महाराज जरूर आपके लिए विकेट निकाल कर देने वाले हैं। आप देखोगे आ, जीरो <clears throat> फिर दो, जीरो जीरो दो और दो। हेड टू हेड आप देखोगे पांच मुकाबलों में चार विकेट हैं, वेन्यू पर चार मुकाबले में चार विकेट हैं। उसके बाद आप देखोगे नवीन उल हक एक ठीक ठाक चॉइस हो सकती है, दो विकेट एक विकेट डेथ ओवर में करेंगे, लगभग दो एक से दो ओवर आपको डेथ ओवर में करते हुए नजर आ सकते हैं। दो विकेट एक विकेट, फिर आप देखोगे यहाँ पर जीरो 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 और एक। हेड टू हेड दो मुकाबलों में एक विकेट है, वेन्यू पर दो मुकाबलों में चार विकेट है। रेस टोपली, यदि दोस्तों यहाँ पर <clears throat> विकेट पर स्विंग होती है तब तो टोपली आपके लिए बहुत अच्छा गेंदबाज है, यदि स्विंग नहीं होती विकेट पर तब इतना अच्छा गेंदबाज नहीं है। आप देखोगे इनका हेड टू हेड एक सॉरी एक विकेट, फिर जीरो जीरो एक दो जीरो, और इसके पहले दोस्तों इन्होंने चार विकेट निकाले थे। तो आपके लिए मैंने बताया ना, यदि स्विंग होती है तब तो इंपोर्टेंट गेंदबाज है, लेकिन यदि स्विंग नहीं होती ना तब इतना इंपोर्टेंट नहीं है। हेड टू हेड चार मुकाबले में चार विकेट हैं, वेन्यू पर तीन मुकाबलों में दो विकेट है। उसके बाद आप देखोगे जूनियर डाला, ये काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकता है। जी हाँ दोस्तों, जूनियर डाला आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है। एक तो डेथ ओवर में गेंदबाजी करेगा और हमेशा दोस्तों ये विकेट निकालते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप देखोगे चार विकेट, फिर दो विकेट, फिर पांच विकेट, फिर दो विकेट, फिर दो विकेट और फिर तीन विकेट। हेड टू हेड एक मुकाबला है, दो विकेट है, वेन्यू पर दो मुकाबलों में दो विकेट है। नूर अहमद को यदि खिलाएंगे तो इसके बारे में अपडेट आपके लिए टेलीग्राम पर कर दूंगा, तो आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए बात करते हैं दोस्तों इनकी तरफ से इंपोर्टेंट प्लेयर। सबसे पहले Quinton de Kock, Matthew Breetzke, उसके बाद John John Smuts, Heinrich Klaasen, Dwaine Pretorius, Junior Dala, एक दो तीन चार पाँच छः, छह प्लेयर हो गए। अब सातवां दोस्तों आप विहान मुल्डर को भी रख सकते हो और केशव महाराज को भी रख सकते हो। ये आपको मैं ऑप्शन दे रहा हूं, आप इन दोनों में से किसी को अपने इंपोर्टेंट प्लेयर में रख सकते हो। बात करेंगे दोस्तों अब हम यहां पर हमने आपके लिए कुछ <clears throat> कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन अरेंज किए हैं। सबसे पहले सेफ ऑप्शन देख लेते हैं। तो हेनरिक क्लासेन को आप सेफ प्लस रिस्की दोनों में रख सकते हो। क्विंटन डिकॉक है, एडम मार्कराम है, इनकी जगह आप मैक्रो एंसन को रख लीजिएगा यहाँ पर सेफ ऑप्शन में, और हेनरिक क्लासेन को आप दोस्तों यहाँ पर रिस्की ऑप्शन में चुन लीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, हेनरिक क्लासेन को आप रिस्की ऑप्शन में चुन लीजिएगा। रिस्की ऑप्शन में आपके लिए हेनरिक क्लासेन हो सकते हैं और मैक्रो एंसन को यहाँ पर आप सेफ ऑप्शन में रख सकते हो। रिस्की ऑप्शन यदि आप देखोगे तो डैन प्रिटोरियस है, हेनरिक क्लासेन और रिस टोपली को मैंने अपने आ, दोस्तों रखा है रिस्की ऑप्शन में, और सेफ ऑप्शन में मेरा यहाँ पर मैक्रो एंसन और फिर देखोगे आप यहाँ पर क्विंटन डिकॉक और एडन मार्कराम को रखा है। अब हम बात करेंगे एक कॉम्बिनेशन हमने आपके लिए रेडी कर कर रखा है उसके बारे में, लेकिन उससे पहले यही कहूंगा यदि आपने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया हो फाइनल अपडेट के लिए तो आप कर लीजिएगा, क्योंकि आफ्टर टॉस फाइनल अपडेट आपके लिए वहीं पर मिलने वाली है। आप देखोगे मैथ्यू ब्रेटकी जी हैं, क्विंटन डिकॉक, हेनरिक क्लासेन है, विहान मुल्डर को मैंने ट्राई किया है, टॉम एवल है। फिर आप देखोगे यहाँ पर Marco Jansen, Aiden Markram, Dwaine Pretorius और जॉन जॉन स्मट्स, वाटमैन और जूनियर डाला को मैंने सिर्फ ट्राई किया है। अब आप क्या चेंजेस कर सकते हो, यहाँ पर ब्रेटजी को ड्रॉप कर कर डेविड मिलान को ट्राई कर सकते हो और यहाँ पर भी आप चाहो तो डैनियल वारल को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। ये चेंजेस आपको अपने अकॉर्डिंग करना होगा और यदि आप फाइनल टीम चाहते हैं तो हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।